चिप्स खाना किसे पसंद नहीं है? तो आज बनाते हैं घर में मार्केट से भी टेस्टी और हेल्दी चिप्स, वो भी सिर्फ पाँच मिनट में। तो चलिए बनाना स्टार्ट करें। इसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक कटोरी ली है, उसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी, एक चम्मच नमक डालेंगे और इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी। फ्रेंड्स, आप मेरा ये वीडियो किस सिटी से देख रहे हैं मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, ताकि मैं आपका thanks कर सकूं। इस पानी को मैं साइड में रख देती हूँ। अब मैंने यहाँ पे लिए हैं कच्चे केले, तो ये लगभग 700 ग्राम वज़न में केले हैं। इसको मैंने अच्छे से धो लिया है। अब इसको हम छील लेते हैं। इसको हम चाकू से ही छीलेंगे, पीलर से नहीं छीलेंगे, क्योंकि उससे अच्छे से छिलेगा नहीं और हमें पूरा छिलका इसका उतारना है, यानी इसमें कोई भी ज़रा सा भी ग्रीन छिलका नहीं होना चाहिए। अच्छे से हम इसका छिलका उतार देंगे। ये देखिए ज़रा ज़रा सा भी कहीं लगा है तो अच्छे से उसे छील लेंगे। बड़ी आसानी से छिल जाता है। हमें केलों को छीलने से पहले ही धोना है, उसके बाद इसे धोना नहीं है। अगर आपको लगे कि ख़राब लग रहे हैं तो थोड़ा सा आप गीले कपड़े से इसे पोंछ सकते हैं, बट धोना नहीं है, क्योंकि अगर धोएंगे तो इसमें चिपचिपाहट आ जाएगी और चिप्स अच्छी नहीं बनेगी। तो इस तरह से एक केला छील लिया है मैंने। तो एक केला छील लिया है मैंने। सारे केले हमें एक साथ नहीं छीलने हैं। जब एक केले की चिप्स बनने लगेगी तब दूसरे को हम तैयार कर लेंगे छील के। अब मैंने यहाँ पे चिप्स कटर लिया है और इस तरह से इस पर हम चिप्स बना लेंगे। आप अगर चाकू से काटना चाहें तो बहुत बारीक बारीक काटें, मोटी न काटें, वरना चिप्स अच्छी नहीं बनेगी। तो देखिए इस तरह से इतनी बारीक हमें चिप्स चाहिए होती है। तो इस तरह से हमें सारी ही इस पर कट कर ले रही हूँ चिप्स कटर से। एक एक केले को ही हम कट करेंगे, उसके बाद फ्राई करेंगे, उसके बाद ही दूसरी कट करेंगे, वरना ये काली हो जाती हैं। तो अब मैंने यहाँ पे ऑयल गरम करने रख दिया है। ज़्यादा गरम ऑयल नहीं चाहिए हमें, मीडियम गरम ऑयल ही हमें चाहिए। तो इसको मैं अब चिप्स डाल के चेक करती हूँ। तो इस तरह से देखिए चिप्स डालने पर हल्के हल्के बबल्स आने चाहिए उसमें। तो इस तरह से हम चिप्स को इस तरह से डालते जाएंगे एक एक करके, वरना इसमें चिपक जाएंगे। एक साथ हमें सारी चिप्स नहीं डालनी है, थोड़ी थोड़ी करके डालनी है। और गैस की आंच इस वक्त आप बिल्कुल धीमी कर दें। जब सारी चिप्स इसमें पड़ जाए तब इसे मीडियम आंच पे करके हम फ्राई करेंगे, वरना जो पहले डली हुई चिप्स हैं वो फ्राई हो जाएंगी और बाद की चिप्स कच्ची रह जाएंगी। तो इस बात का आप ध्यान रखें। अब इसे हम मीडियम आंच पे फ्राई करेंगे। ये देखिए चिप्स काफ़ी फ्राई हो गई हैं। अब इसमें हम पानी डालेंगे जो हमने हल्दी और नमक का पानी बना के रखा था। ये पानी इसलिए डालते हैं ताकि तेल का टेम्परेचर धीमा हो जाए और चिप्स में नमक का फ्लेवर भी आ जाए। तो इसमें तीन से चार चम्मच हल्दी का पानी मैं डाल दे रही हूँ। और इसमें देखिए इस तरह से बुलबुले उठने लगेंगे। तो गैस की आंच को मीडियम रखें, वरना आपको छिट्टे भी लग सकते हैं, इस बात का ध्यान रखें। इस चिप्स को हम व्रत में भी खा सकते हैं। तो अगर आप व्रत में नमक खाते हैं तो आप नमक डालें, अदरवाइज़ आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब जब तक ये बुलबुले शांत ना हो जाएं तब तक हम इसे और फ्राई करेंगे।
तो देखिए बुलबुले पूरी तरह से शांत हो गए हैं। अब इसको हम चेक करते हैं कि कितनी क्रिस्पी बनी है। ये एक चिप्स को मैं उठा के इस तरह से तोड़ रही हूँ। देखिए बहुत ही क्रिस्पी बनी है। अब इन चिप्स को हम निकाल लेते हैं। देखिए कितनी बढ़िया आवाज़ आ रही है। अब इसे हम टिश्यू पेपर में निकाल लेते हैं ताकि इसका एक्सेस ऑयल इसमें एब्जॉर्ब हो जाए। चिप्स को फ्राई करने का एक और तरीका दिखाती हूँ मैं। इसे आप डायरेक्ट ऑयल के ऊपर इस तरह से चिप्स बना के डाल सकते हैं। गैस की आंच को बिल्कुल धीमा रखिएगा, बट ये वही करें जो अच्छे से इसको हैंडल कर सकें। जो नए हैं खाना बनाने में उनको ये स्टेप नहीं करना है फॉलो, तो इस बात का आप ध्यान रखें। बड़े ही आराम से इसको बनाएं, बहुत ही इजीली बन जाती है, कोई दिक्कत नहीं होती है। एक और शेप बताती हूँ आपको चिप्स बनाने का। जैसे गोल हमने बनाई तो इस तरह से आप केले को आधा आधा कर लीजिए और इस तरह से रेक्टेंगल में इसके हम शेप बना के डाल देंगे। तो ये देखिए लंबी लंबी चिप्स बन जाएंगी। जैसे मार्केट में मिलती है, दो तरह की चिप्स मिलती हैं वहाँ पे भी, इस तरह से लंबी भी मिलती हैं और गोल भी मिलती हैं। तो इस तरह से भी आप दो शेप में बना सकते हैं चिप्स को। तो देखा फ्रेंड्स आपने कितनी आसानी से और कितनी झटपट ये क्रिस्पी और टेस्टी चिप्स बनके तैयार हो गई है। ये देखिए कितनी क्रिस्पी बनी है, मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। बहुत ही टेस्टी बनी है। और इसमें एक बात का ध्यान देना है कि जो नमक हमने इसमें डाला था वो फ्राई करते हुए ही डालें, ऊपर से ना डालें, अदरवाइज़ ये सॉफ्ट हो जाएंगी नमक डालने से। तो इसको हम अब मिक्स कर लेते हैं। लाल मिर्च डाल दिया मैंने, इससे ज़्यादा इसमें मसाले अच्छे नहीं लगते हैं। अगर आप तुरंत खाना चाह रहे हैं तो इसमें आप चाट मसाला थोड़ा सा डाल सकते हैं। इस चिप्स को आप कंटेनर में भर के पंद्रह दिन तक आराम से खा सकते हैं। ये बहुत ही क्रिस्पी बनी रहेंगी, बहुत ही टेस्टी बनी है। इसे आप ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा और वीडियो पसंद आए तो इसे अपने फ्रेंड्स और फैमिली में ज़रूर शेयर करिएगा। और अगर चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Till then thank you for watching and take care.